Chemical kinetics में ये आपका न्यूमेरिकल नंबर सिक्स है। इस न्यूमेरिकल में इस तरह के थ्योरी आपको मिलेंगे। एक रिएक्शन दे दिया गया होगा एक्स से लेकर वाई, उस रिएक्शन के ऑर्डर भी दे दिए गए होंगे, लेकिन हम टीचर आपसे डिमांड करेंगे जो बताएँ अगर इसके वॉल्यूम में हम चेंज कर दें, डबल कर दें, हाफ कर दें, वन थर्ड कर दें, तो बताइए रेट ऑफ रिएक्शन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। किसी भी रिएक्शन के अगर रेट लॉ डेरिवेशन पर आप ध्यान दें तो याद होगा अगर x का परिवर्तन y में हो रहा, x हो गया रिएक्टेंट, रेट लॉ डेरिवेशन हुआ जो R is equal to K into X पर पावर n, X हो गया मोलर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। आपके क्वेश्चन चूंकि वॉल्यूम रिलेटेड है और आपको याद होगा C is equal to N by V, इसलिए हम यहाँ पर मोलर कॉन्सेंट्रेशन के जगह पर number of mole of X by V का इस्तेमाल कर रहे। चूंकि ये रिएक्शन सेकेंड ऑर्डर का है तो n का वैल्यू टू हुआ, तो ये लिखा जाएगा R is equal to K into N X by V पर पावर टू। कहता है what is the rate of reaction when volume of container is doubled. Volume को अगर हम दो गुना कर दें तो क्या होगा? New rate is R one is equal to K, this is N X by two V पर पावर टू। क्योंकि वॉल्यूम को डबल, अगर यही बोलता वॉल्यूम को हाफ करना है तो आप कर देंगे वी बाई टू। वॉल्यूम को आपको थ्री टाइम्स करना है तो आप कर देंगे थ्री वी। अगर वॉल्यूम को वन फोर्थ करना है कर देंगे वन बाई फोर भी। अब यहाँ पर क्या करना है तो आप टू को बाहर निकाल लें, R one is equal to K N X by V का स्क्वायर, ये हो गया टू को बाहर निकाल लें वन बाई टू स्क्वायर, और बाहर कर लें, फ्रंट में कर लें तो one by four into K into N X by V का होल स्क्वायर। याद कीजिए ये पूरा टर्म्स क्या पढ़ा जाएगा आर, मतलब जो न्यू रेट होगा वो पुराने रेट का, पुराने रेट का वन बाई फोर्थ होगा।
जो न्यू रेट होगा वो पुराने रेट का पहले वाले रेट का मतलब पुराने रेट का वन फोर्थ होगा। This is the answer. अगला क्वेश्चन फिर इसी तरह से ध्यान दें। इस बार रिएक्टेंट में हमारे पास दो दो सब्सटेंस लिए गए, एक्स और वाई। कहता है एक रिएक्शन है जो एक्स के रिस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर, मतलब A is equal to two, Y के रिस्पेक्ट में first order, Y is equal to small b is equal to one, first order. कहता है नया रेट क्या होगा जब वॉल्यूम ऑफ कंटेनर को डबल कर देते, तो बताइए न्यू रेट क्या होगा। पहले इसका डेरिवेशन लिख लें। R is equal to K, यहाँ पर हो गया एन एक्स बाई भी पर पावर टू, और यहाँ हो गया N Y number of mole of Y by V पर पावर वन। ये हो गया रिएक्शन नंबर वन। कहता है नया रेट क्या होगा जब वॉल्यूम को हम डबल कर देंगे, तो याद कीजिए new rate is R one K, ये लिखा जाएगा N X by two V पर पावर टू और N Y by two V पर पावर वन। जो नंबर हैं उनको बाहर निकाल लें, तो R one is equal to K N X by V का स्क्वायर एन वाई बाई भी का पावर वन, ये हाफ का स्क्वायर मतलब वन बाई फोर और ये वन बाई टू पर power one, one by two multiply कीजिए तो ये हो गया R one is equal to one by eight into K into N X by V का स्क्वायर और एन वाई बाई भी पर पावर वन। ये पूरा टर्म याद कीजिए आर कहलाता था। तो जो न्यू रेट होगा वो पुराने रेट का वन बाई एट टाइम्स होगा, वन बाई एट टाइम्स ये वैल्यू होगा। नेक्स्ट आइए अगला क्वेश्चन। इसी तरह के प्रश्न मिलेंगे जिसमें एक प्रश्न दिया गया एक्स के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर, वाई के रिस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर है, रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा यदि volume of container one third हो जाए, वॉल्यूम एक तिहाई हो जाए, तो बताइए क्या होगा। क्वेश्चन ले, इसमें कहता है एक्स के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर मतलब A is equal to one, first order मतलब A is equal to one, बी के वाई के रिस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर मतलब यहाँ b is equal to two derivation लिख लें। R is equal to K this is N x by V पर पावर ए मतलब वन और एन वाई बाई भी पर पावर टू पावर टू। ये पुराना रेट जिसको इक्वेशन वन आप लेंगे। कहता है नया रेट क्या होगा अगर हमारा वॉल्यूम वन थर्ड हो जाए तो R one is equal to K N x one by three V पर power one N y one by three V पर पावर टू। थ्री को ऊपर शिफ्ट करें। R one is equal to K three into N x by V पर power one, three into N y by V पर पावर टू। नंबर को बाहर निकालें। नंबर को बाहर निकालेंगे तो याद कीजिए R one is equal to three पर पावर वन इंटू थ्री पर पावर टू मतलब नाइन इंटू ये हो गया के के यहाँ एन एक्स बाई भी पर power one N x by V पर पावर वन, फिर एन वाई बाई भी का स्क्वायर, जगह कम है नीचे लिख रहे एन वाई बाई भी पर पावर टू। ये पूरा टर्म अगर गौर करिएगा तो ये आर के इक्वल है, तो nine into three is equal to twenty seven into R. तो जो नया रेट होगा वो पुराने रेट का ट्वेंटी सेवन टाइम्स होगा, सत्ताईस गुना होगा। अगला एक पॉइंट आइए। इसी तरह से इसमें आपको इन प्रश्नों को उल्टा करके दिया जा रहा है। यही क्वेश्चन है, खाली पूछने का तरीका चेंज हो गया। एक रिएक्शन है जो ए से बी में हो रहा, इसमें कहता है the rate of reaction become four times, rate of reaction चार गुना हो जाता यदि हम कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर देते। सीधा यहीं पर आप यूज करें। यहाँ पर कहता है R is equal to K into A पर पावर एन। हमसे मांगा जा रहा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बताइए, मतलब n is equal to what. कहता है rate of reaction four times हो जाता, आर बदल कर हो गया फोर आर, चार गुना हो जाता। यदि हम ए के कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर देते तो यहाँ हो गया टू ए पर पावर एन, टू ए पर पावर एन।
कुछ भी ए जो भी लिखना चाहे। याद कीजिए इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करने पर तो four R by R K two A पर पावर एन बाई के ए पर पावर एन। याद कीजिए आर आर कैंसिल आउट, फोर बचा, के के कैंसिल आउट, टू को बाहर निकाल लें तो एक कट जाएगा, टू को बाहर निकाल लें, टू पर पावर एन। अब एन का वैल्यू कितना डालें जो दोनों इक्वल हो जाएगा, तो एन का वैल्यू होगा इज इक्वल टू टू। तो स्टेप वाइज न्यूमेरिकल को आप देखते हुए आगे बढ़िएगा। अगला पॉइंट, इसी क्वेश्चन को आप ऐसे देखें, सेम क्वेश्चन आपको दिया जा रहा, इस बार कह रहा है जो ए बी में कन्वर्ट होता, रेट ऑफ रिएक्शन 27 टाइम्स हो जाता, 27 गुना। When the concentration of A three times, मतलब ए के कॉन्सेंट्रेशन को अगर हम तीन गुना कर दें, थ्री टाइम्स कर दें, तो हमारा जो रेट होता है 27 टाइम्स हो जाता। बताइए इसके ऑर्डर क्या होंगे। तो गौर करिए, यहाँ पर वॉल्यूम का कोई पॉइंट नहीं, इसके पॉइंट्स रेट लॉ डेरिवेशन से ही आप निकाल लें, वॉल्यूम के पॉइंट अलग से लिखना है, इसमें वॉल्यूम का नो यूज। तो याद कीजिए R is equal to K into A पर power N, equation one, equation one कहता है रेट ऑफ रिएक्शन 27 टाइम्स, रुक जाइएगा, रेट 27 टाइम्स 27 आर। यदि हम ए के कॉन्सेंट्रेशन को थ्री टाइम्स करते, ये हो गया थ्री ए पर power N, this is equation number two. जैसा पहले था, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करना है, तो याद कीजिए twenty seven R by R K, ये हो गया ए पर पावर एन, थ्री को बाहर निकाल रहे, थ्री पर पावर एन, फिर यहाँ उठाइएगा के ए पर power N, R R cancel, K K cancel, A पर power N cancel, twenty seven is equal to three पर पावर एन, एन का वैल्यू कितना होगा three, three into three into three, N का वैल्यू थ्री, मतलब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आपका कितना होगा, तो वो थर्ड ऑर्डर का होगा।
इस बार कह रहा है इस क्वेश्चन में जो ए बी में हो रहा the rate of reaction become four time जब हम बर्तन के वॉल्यूम को हाफ कर देते। ये क्वेश्चन वॉल्यूम वाला क्वेश्चन है। तो याद कीजिए ए कन्वर्शन बी में R is equal to K into A पर पावर एन, मोलर कॉन्सेंट्रेशन याद होगा C is equal to N by V, तो एन ए बाई वी हमने डाल दिया, एन ए बाई वी हमने डाल दिया। अब यहाँ पर गौर करिएगा, इसमें आपको एन निकालना है। तो कहता है this is your equation one, कहता है rate of reaction become four times, रुक जाइएगा, आर बदलकर हो गया फोर आर जब वॉल्यूम ऑफ कंटेनर हमारा कितना हो जाता हाफ, मतलब ये वॉल्यूम को हाफ करना है, तो N A by V by two पर पावर एन, टू को ऊपर ले जाए तो four R K two N A by V पर पावर एन, फिर टू को बाहर निकाल लें, four R K N A by V पर पावर एन इंटू टू पर पावर एन इक्वेशन टू। फिर सेम कार्यक्रम करना है, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड कीजिए, तो याद कीजिए फोर आर वन आपका है आर, यहाँ आ जाइए के, यहाँ हो गया एन ए बाई वी पर पावर एन इंटू टू पर पावर एन, फिर यहाँ आ जाइए के, फिर हो गया एन ए बाई वी पर power N, R R cancel, K K cancel, N A by V पर पावर एन कैंसिल, तो यहाँ हो गया four is equal to two पर पावर एन, इसलिए एन का वैल्यू कितना हो गया is equal to two. Question देखते चलिएगा ताकि एक बार इसको समझ सकें। क्वेश्चन एक ही वैरायटी के सारे प्रश्न। फिर इसी में सेम पूछ रहा rate of reaction one third होता, rate of reaction one third खाली हिंट देकर निकल रहे, rate of reaction one third होता मतलब ये हो गया आर बाई थ्री। कब? जब हमने वॉल्यूम को तीन गुना थ्री टाइम्स कर दिया, मतलब कि ये इक्वेशन वन है, ये हो गया N A by volume three times three भी, यहाँ पावर डाल दें एन, दिस इज ऑर्डर, या ए जो डालना हो डाल दें, और फिर ये इक्वेशन टू हो गया। यही काम आप करेंगे, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करेंगे, आपको एन का वैल्यू मिल जाएगा। This is your order of reaction. एक ही तरह के न्यूमेरिकल हैं, दो पार्ट में है। तो ये आपका टाइप नंबर सिक्स न्यूमेरिकल कंप्लीट हो गया। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।